पावर सेट होता क्या है? दफेट फॉर्म बाई अल्ड़ सबसेट अफ एजनी कि ऐसा सेट जो कि दफेट फॉर्म बाई अल्ड़ सबसेट अफ एजनी कि अगर उनको मिला करके एक नया सेट बना दिये जाए निस सेट इसकोल पावर सेट ठीक है मानलो अ है एक इनको बन सकते हैं एक इससेट को हम कहेंगे पावर सेट राइट if a is a fit with the n of a is equal to m यानि कि अगर a मे m element है जैसे यहाँ पे कितने element है 2 element है तो कितने power fit बना था 1, 2, 3, 4 element का तो इसी तरीके से n of power fit जो होगा वो 2 to the power of m हो जाएगा यानि 2 to the power of 2 यानि 2 to the power of 2 यानि कि 4 तो यहाँ पे 4 आया था इसी तरीके से अगर m है तो 2 to the power of m करोगे तो आपको पता जिल लगा कि power fit में कितने element आपके आएगे बच्छो तो यह भी बहुत एकाफान पा तरीका है अब बात करते हैं यूनिवर्सल फेट के बारे में a fit that contain all the element under the Confideration in the given problem is called Universal fit and it is denoted by Sigma और U ठीक है तो यह हमारा Universal Fit का concept है जो कि Universal Fit क्या होता है तीको universe का मतलब क्या होता है All the content मतलब सब कुछ मिला दिया जा है ठीक है तो जितने भी fit होते हैं जितने भी element होते हैं उन सभी को मिला कर कि एक ऐसा फेट बनाए जिससे हम यूनिवर्सल फेट कहलाता है यानि कि यूनिवर्स ठेक है जिससे कि एक अधर चाहूंगा कि अधर A एक ओल टो भी ऑनिवर्सल फेट फेट वह सकता है तो स्वाजाल्ड़ अलगोको बनाए पर्दाए एक अधर चलिक ऐपको पास ए लिया रहा है 1 2 3 B दे रखा है 2, 4 और C दे रखा है 1, 2, 3, 4 हमें find the value of X such that हमें X के value निकालना है कि अगर X subfit है A का X के है बच्चो subfit है A का and X is the proper subfit X is the subfit of B और X subfit है A का भी और X subfit है B का भी तो पहले तो बच्चो A के कितने subfit बन सकते हैं A का subfit हो सकता है 5, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 1, 3, 2, 3 और 1, 2, 3 B के subfit क्या क्या हो सकते है 5, 2, 4, 2, 3 अब दोनों में जो common part होंगे ठीक है तो X belong कर रहा है A से भी और X belong कर रहा है B से भी यानिके X में the subfit of both A and B तो दोनों में common part है एक 5 है और दूसरे कौन है और 2 है बाकी कुछ भी common नहीं है तो 5 and 2 is just subset 5 and 2 क्या है बच्चो यहां पर subset है दूसरे पार्ट देखते हैं यहां पर दूसरे पार्ट यहां पर कह रहा है कि X contain in C अगर X contain कर रहा है C में बट X does not contain in A और X contain नहीं कर रहा है तो subset of C क्या होगा तो C, R, C क्या है बच्चो C का अगर subset बनाते हैं दिखिए 1, 2, 3, 4 तो 4, 2 to the power of 4 यहां is 16 तो यह बनेगा अब X contain कर रहा है C को बट X not contain in A तो X contain कर रहा है C में बट not in A में तो यह वाले जितनी भी element थे उनको हटा जीए बाकी जो बचा यह वाले यह फूरू के सभी element 1, 2, 3 तो 4 आजाएगा फिर 1 और 4 आएगा फिर आपका 3 और 4 आएगा तो इस तरीकिंग के content जो भी बचेंगे ठीक है वो हमारे रहेंगे बाकी 1, 2, 3 के साथ 1, 2 के साथ और 1, 3 के साथ जितनी भी element हों तो अभी element हटा दी जेंगे बच्चो अगरा पाट देखिए हैं आपर कि for any subfit of A and B it's true that कि powerfit of A union of powerfit of B is equal to powerfit of A union B justify your answer यह हमने justify भी करना है तो सबसे बहुत जो आप देख सकते हो A is equal to 1, 2 है B is equal to 2, 3 है ठीक है तो powerfit of A is equal to 5 1, 2 और 1, 2 powerfit of B अगर B का powerfit निकालेंगे तो क्या आएगा बच्चो 5 आएगा, 2 आएगा, 3 आएगा और 2, 3 आएगा अब हम powerfit दोनों करिका रते हैं तो powerfit of A and powerfit of B यह कितना होगा बच्चो आपका 5 होगा, 1 होगा, 2 होगा 1, 2 होगा, 3 होगा और 2, 3 होगा यह कि पुरा universe का powerfit ले लिया यह कि A union B में कितने element contain करेंगे 1, 2 और 3 तो A union B यह कि power union B जो होगा 5 होगा 1 होगा, 2 होगा, 3 होगा 1, 2 होगा, 1, 3 होगा, 2, 3 होगा और 1, 2, 3 होगा यह कि इससे हम कर सकते हैं यह दोनों term आपसे बराबर नहीं दिख रहे हैं आप देख लो, यह term आपसे बराबर दिख रहे हैं नहीं दिख रहे हैं तो यह ही तो प्रूव करना कि तो करो कि आपसे इकुल नहीं हो सकते हैं चलिए, आकरी question लेक लेक लेते हैं 2 finite set have M and K element दो finite fit is जिसके पास M और K element है if the total number of subset of first is 56 और पहले वाले के total number of subset के इतने बनना है 56 then the total number of subset is second then the find the value of M and K more than second कुश्टिम को थ्यान से पढ़िये हमारे पास 4 कों से fit है A और B है then cardinal number of A is M है और cardinal number of B is क्या है के है M is greater than N है now हम यह लिख सकते हैं कि N of P of power set of A यानि कि 2 to the power of M होगा यानि कि N of P of B होगा 2 to the power of K होगा यह हमने दो टाप हमने लिख लिए अब according to the given statement के लिखेंगे कि A is 56 पढ़ा है तो इसको 2 to the power of M माने 2 to the power of K माने 2 to the power of M माने 2 to the power of K का जो difference हो 56 है अब आस इसको प्रूफ करना है कि वो पढ़ा है कि नहीं है तो देखो 2 to the power of K इसको कैसे लिखेंगे 2 to the power of K and 2 to the power of M minus K minus 1 is equal to 2 to the power of 3 into 7 इसको हम लोगो ने इस तरीके से लिख रहे हैं यानि कि 2 to the power of K जबड़ जब़ा इसको 2 to the power of 3 into 7 करके लिख लिख लिया अब या तो ये पुरा का पुरे टम इसके बराबर होगा या तो ये पुरे टम इसके बराबर होगा तो दोनों को में बराबर कर लिया तो इससे K की वड़ो एक बर 3 आ रही है और इससे सॉल्व करने के बाद जो M की वड़ो आरी हो 6 आरी है तो आपका यही टम से हाँ पे पूछा गया था कि K और M में आपको टम बताना है कि K और M की क्या वैलू हो सकती है बचो